सभी भक्तों को सीताराम जय बालाजी महाराज जाय bageshwar Dharm sarkar। कौन थी दुर्योधन की पत्नी, जिसके नाम पर बनी कहावत आज भी प्रचलित है? महाभारत की कथा में दुर्योधन एक प्रमुख और शक्तिशाली पात्रों में से है। दुर्योधन की महत्वाकांक्षा का ही परिणाम महाभारत का युद्ध था। दुर्योधन ने भी विवाह किया था। उसकी पत्नी के नाम पर एक कहावत आज भी चली आ रही है। डॉट कौन थी दुर्योधन की पत्नी, जिसके नाम पर बनी कहावत आज भी प्रचलित है। महाभारत की कथा दुर्योधन के बिना अधूरी है। दुर्योधन धृतराष्ट्र और गांधारी का पुत्र था। धृतराष्ट्र पुत्र मोह में इस तरह से जकड़े हुए थे कि वे दुर्योधन के अवगुणों के नहीं देख सके और नतीजा महाभारत के युद्ध के रूप में देखने को मिला। दुर्योधन में बुराई होने के साथ साथ कुछ अच्छाइयां भी थीं। ऐसा कहा जाता है कि दुर्योधन अधर्मी होने के बाद भी सच्चा मित्र और पत्नी पर विश्वास करने वाला पति था। दुर्योधन की पत्नी कौन थी? दुर्योधन की पत्नी का नाम भानुमति था। भानुमति काम्बोज के राजा चंद्रवर्मा की पुत्री थी। जब भानुमति बड़ी हुई थी, उसके पिता ने विवाह के लिए स्वयंवर आयोजित किया। इस स्वयंवर में भाग लेने के लिए दूर दूर से राजा पहुंचे। इसमें शिशुपाल, जरासंध, रुक्मी, वक्र, दुर्योधन और कर्ण भी शामिल हुए। जब भानुमति हाथ में माला लेकर दरबार में पहुंची तो दुर्योधन भानुमति पर मोहित हो गया। भानुमति ने दुर्योधन को देखा, लेकिन वे आगे बढ़ गईं। दुर्योधन को ये बात अच्छी नहीं लगी। दुर्योधन से जब नहीं रहा गया तो उसने स्वयं ही बलपूर्वक माला अपने गले में डाल ली। इस हरकत का स्वयंवर में मौजूद अन्य राजाओं ने घोर विरोध किया। सभी राजाओं ने तलवारें निकाली। तब दुर्योधन ने अपने मित्र कर्ण को आगे कर दिया कि पहले कर्ण को पराजित करो, तब दुर्योधन से युद्ध करना। सभी राजाओं को कर्ण ने पराजित कर दिया, लेकिन जरासंध से 21 दिन युद्ध चलता रहा है। अंत में कर्ण की जीत हुई। भानुमति की थीं दो संतानें। दुर्योधन और भानुमति से दो संतानों ने जन्म लिया। दुर्योधन के पुत्र का नाम लक्ष्मण था और पुत्री का नाम लक्ष्मणा था। पुत्र लक्ष्मण को महाभारत के युद्ध में अभिमन्यु ने मार दिया और पुत्री लक्ष्मणा का विवाह भगवान श्री कृष्ण के जाम्बवंती से जन्मे पुत्र सांब से विवाह हुआ था। पत्नी पर बहुत विश्वास करता था दुर्योधन। दुर्योधन को भानुमति पर बहुत विश्वास था। इसका पता एक घटना से चलता है।
एक बार भानुमति और कर्ण शतरंज खेल रहे थे। कर्ण ने भानुमति को खेल में पराजित कर दिया। तभी दुर्योधन के आने की आहट दोनों को सुनाई दी। भानुमति पति के सम्मान में उठने लगी तो कर्ण को लगा कि वो हार के कारण उठकर जा रही हैं, तो कर्ण ने भानुमति आंचल पकड़ लिया, जिससे आंचल के मोती टूटकर गिर गए। तभी दुर्योधन आ पहुंचा। भानुमति और कर्ण घबरा गए कि ये सब देखकर दुर्योधन कुछ गलत न समझ ले, लेकिन दुर्योधन ने मुस्कुराकर भानुमति से कहा कि ये मोती इस तरह से बिखरे रहेंगे या इन्हें उठाने में मदद करूं। दुर्योधन की यह बात भानुमति और कर्ण को बहुत प्रभावित कर गई। कर्ण द्वारा दुर्योधन को सम्मान देने की एक प्रमुख वजह ये भी थी। भानुमति का पिटारा वाली कहावत ऐसे बनी, कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनबा जोड़ा। इस कहावत का संबंध दुर्योधन की पत्नी भानुमति से है। ये कहावत इसलिए बनी क्योंकि भानुमति ने दुर्योधन को पति नहीं चुना, फिर भी दुर्योधन ने जबरन शादी की, वो भी कर्ण के सहयोग से। बेटी लक्ष्मणा को कृष्ण पुत्र सांब ने हरण कर लिया। इस कारण ये कहावत बनी जो आज भी चली आ रही है।